ॐ नमः शिवाय। साथियों, आज हम दर्शन करेंगे Rajahmundry के एक प्रसिद्ध मंदिर के, जिसका नाम है श्री उमा मार्कंडेश्वर मंदिर। यह मंदिर गोदावरी नदी के किनारे है। अब यह पुष्कर घाट के उल्टे हाथ की तरफ है। कहा जाता है कि पहले गोदावरी नदी यहाँ तक बहती थी। मंदिर अति प्राचीन है। यहाँ माँ की मूर्ति और शिवलिंग ऋषि मार्कंडेय द्वारा स्थापित बताए जाते हैं। चोल राजाओं ने यहाँ मंदिर बनवाया और 1818 में इसका पुनर्निर्माण किया गया। मंदिर की प्रसिद्धि श्री मार्कंडेय ऋषि के नाम से है। ऋषि मार्कंडेय ऋषि Mrikandu और उनकी पत्नी मनस्विनी के पुत्र थे। इन्हें ऋषि Mrikandu ने Bhagwan Shiva की तपस्या से पाया था और उन्हें 11 वर्ष का जीवन मिला था। अल्पायु में ही उन्होंने वेद शास्त्रों के ज्ञाता बन चुके थे, वो ज्ञान प्राप्त कर लिया था। Bhagwan Shiva के आशीर्वाद से ऋषि मार्कंडेय ने मृत्यु को पराजित किया। Bhagwan Shiva ने अपने भक्त को बचाने के लिए यम की हत्या कर दी और फिर देवताओं की प्रार्थना पर यम को भगवान ने जीवित किया। तब से भगवान कालांतक कहलाए। भगवान ने ऋषि मार्कंडेय को सदा 16 वर्ष का रहने का आशीर्वाद दिया। मार्कंडेय ऋषि चिरंजीवी हैं। उन्होंने Markandeya Purana लिखा। मंदिर के महाप्रवेश द्वार पर ऋषि मार्कंडेय की कथा दिखाई गई है, जहां भगवान शिव बालक मार्कंडेय की रक्षा कर रहे हैं। यम उनके प्राण लेने आए हैं और वो यम से युद्ध कर रहे हैं। मंदिर के gopuram पर पांच कलश बने हैं। मंदिर में गर्भगृह में शिवलिंग के साथ नाग हैं और सामने विशाल नंदी बैठे हैं। यह कुछ लोग Shaktipeeth भी बताते हैं क्योंकि यहाँ माता उमा देवी महेश्वरी की मूर्ति है और उनकी कुमकुम अर्चना की जाती है। यहाँ के लोग एक Shaktipeeth के रूप में इस मंदिर को मानते हैं। किंतु यह शिव और शिवा का ही नहीं बल्कि सभी देवी देवताओं का, वैष्णव देवताओं का भी मंदिर है। गर्भगृह के सामने मुख मंडप और रंग मंडप हैं। मंदिर में Markandeya Purana के श्लोक लिखे गए हैं। यहाँ भगवान शिव और पार्वती की उत्सव मूर्ति है जो उत्सवों में बाहर निकाली जाती है। गर्भगृह में ही वीरभद्र जी की मूर्ति है। भगवान आंजनेय स्वामी सूर्यपुत्री सुवर्चला के साथ हैं। साक्षी गणेश की मूर्ति, कार्तिकेय जी की मूर्ति है। नवग्रह पूजन भी होता है। भगवान लक्ष्मी नारायण की मूर्ति है और गरुड़ जी की मूर्ति भी है। आनंद मोहन वेंकटेश की मूर्ति है और पद्मावती जी की मूर्ति है। लक्ष्मी नरसिंह भगवान की मूर्ति है। Bhagwan Venugopal की सत्यभामा और रुक्मणी के साथ सुंदर मूर्तियां हैं। मंदिर में एक ध्वज स्तंभ भी है, जैसे हर दक्षिण भारतीय मंदिर में होता है, और Shirdi wale baba की मूर्ति भी है। यहाँ हर सोमवार को भक्त प्रदक्षिणा करते हैं। शिवरात्रि धूमधाम से मनाई जाती है। हर शुक्रवार को माँ की पूजा होती है। मकर संक्रांति, Ayappa Swamy, ज्योति दर्शन, मार्कंडेय जयंती, कृष्णाष्टमी, कार्तिक मास की पूजा, श्रीदेवी नवरात्र धूमधाम से मनाए जाते हैं। मंदिर में पंचधातु से बनी अयप्पा स्वामी की मूर्ति भी है।
मंदिर में अन्नदान भी प्रतिदिन किया जाता है। इस मंदिर में लोग अकाल मृत्यु भय दूर करने के लिए और आरोग्य प्राप्त करने के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं। साथियों, please like, share and subscribe this channel और ऐसी ही उत्तम आध्यात्मिक और धार्मिक जानकारी पाते रहिए। मेरे साथ मंदिरों के दक्षिण दर्शन करिए। ऋषि मार्कंडेय Bhagwan Shiva, Bhagwan Vishnu और माँ जगदम्बा के भक्त हैं। उन्होंने Markandeya Purana लिखा, जिसमें मार्कंडेय ऋषि और जैमिनी ऋषि का वार्तालाप है। Durga Saptashati जो हम नवरात्रों में जिसका पाठ करते हैं, वो Markandeya Purana का ही हिस्सा है। ऐसी ही और जानकारी आपको पाने के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना चाहिए यह चैनल। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।